स्वावत करते हैं आपका अपने यूट्यूब चैनल क्यान गंगा गागर में सागर में यह हमारा जो आज का टोपिक है यह टोपिक हमारा भासा संबंदित है भासा से जितने भी रिलेटिव कोस्टन है कहां से आई कैसे आई किसने भासा गवारें क्या कहा कहां से ली गई कैस इसका जनम हुआ किस के किस ने इस पे प्यक तक गोंसा दिया यह सारा ही इस सारा भासा से इसके लिए आप बड़े धहरी पूर्बखो करके सुनें समझें वीडियो को दोड़ाएं नहीं क्योंकि पहली बार हम जब वीडियो अच्छे से समझ लेते हैं उसके बार में बात में चाहें आप दोड़ाएं कुछ करें तो वो हमारे मांड में तठस्त हो जाता है और तठस से अच्छे वीडियो पेस करती आई हूं और ये भी वीडियो आपके लिए यूश्फूल है रहेगी तो आये जो हमारे चैनल का नारा है सभी पढ़ेंगे सभी बढ़ेंगे चलते हैं अपने कक्षा के और पिलकुल कक्षा वाले ही फीलिंग आएगी आपके लिए हम कोई जल्दिवाजी नहीं करेंगे ठीक है हम अपने ग्यान गंगगागर मुसांगर्स चैनल के माधियम से आपके लिए भरिपूर भरिपूर ग्यान देने की पोसिस करेंगे अगर कोहीं पर मेरे उच्छारण में लिखने में अगर कोई गलती हो रही है तो आप में लिए कोई आ jetzt कोई नमबर में यह क्या कर रहा है कोईसम सौर्ष नि भासा का जैनम किस अपभण से हुआ है जो हमारे सॉर्ष नि भासा है यह पर किस अपरीright पाली भात आप सब्सकरिया Peng अले ↓ वो पाली भासा है, ये तो संस्कृट के बात पाली आई थी, तो ये तो होगा नहीं, option इह है, option C, संस्कृट के बात यह नहीं है, तो संस्कृट सबसे पहले आगी, है न, तो ये भी नहीं होगा, option D.P85 यह तो सभी के बाद आई है तो य भी नहीं हो तो option के बचा हमारा B बचा तो source any का जनम कहा से हुआ B बचा तो यह बिल्कुल सही हमारा जनम इसका कहा हुआ बराकृत ब्हासा के बाद Urs any आई है shores any प्राकृत ब्हासा से ही solid any का जनम हुआ है तो question हमारा कौनसा सही हुआ? question number, sorry, विकल्प हमारा कौनसा सही हुआ? B हुआ, ठीके? question देबताओ की भाषा, आए, देबताओ की भाषा, या देब बाड़ी भाषा, या देब भाषा, किस भाषा को कहा जाता है? option A का पाली भाषा, option B का प्राक्रित भाषा, option C का संस्क्रिट भाषा, option D का पैचासी भाषा, तो देबताओ की भाषा मारा कौनसी भाषा है? इसका लिए आप बताएं, क्यास करें, आप भी हमें ग्यास करते हैं पाली भासा तो हो नहीं सकती, option A भी नहीं हो सकता प्राक्रित भासा A भी नहीं हो सकती क्योंकि ये सब अपब्रहंस है तो हमारे option कोन सा बचा? C बचा, तो जो हमारे option C है न ये संस्क्रिट भासा, संस्क्रिट भासा को ही देब बाड़ी भासा, देब ताउ की भासा, संस्क्रिट को ही कहा जाता है, देब बाड़ी, देब ताउ की भासा, देब भासा, कीके, ये कोशन के लिए रहो क्या होगा, हमारी लॉंग वीडियो है ये, आप एक दम देखें, द में प्रपशन के लिए थे गवल तो उनकी कॉन सी भासा में लिखी गई हैंने कौन सी लीपी में लिखी गई है एक प्राकृत भासा पाली भासा option c का संस्कृत भासा option d का 85 भासा तो देखे प्राक्रित भासा में तो बहुत गताय नहीं लिखे गई थी ये इसमें जैन गताय लिखे गई थी option b पाली भासा option c संस्कृत भासा संस्कृत भासा तो हमारी देब भासा है उसमें तो हमारे भातव बुद्ध जी आये नहीं थे तो लिखी नहीं सकते उसकी भासा में और डी पहचासी भासा तो यह तो बिल्कुल बाद की भासा है तो यहां पर यहां पर तो महातव बुद्ध का पीजिट काल जो था समय सीमा जो थी अब दी समाप तो चुकी थी तो बहुत क्या भाज़ होति इसका तोमारी कि समय मुई किसमें वाखा नлекश्ट कोसटन देखते पढ़िए एंग इसके लिए किस बाशा में लिखी गई हैं जो जैन गताए हैं लेकि जैन कथा के परबरतक कौन थे हमारे जैन संप्रदाए के तो उनकी जो गताएं हैं वो किस परखेंगी हैं option a का पाली भासा option b का प्राकृत Canal सा, Option सी का संस्क्रीट भासा, Option D का पैचास्टी भासा, तो देखिव pagan Amanda ,uti we уг cod,asa के समय, तो क्योंकि entfer別 वासा कि प्रौ बासा जेश्ट कि अवायई थी Да संस्क्रीट के पाद में क्या हमारे एकicus Low लौका को आई थे उसके बाद में यंद्केद के बारी सकता उप्सिन से U. सब्सक्राइब मेंगें ऊप्सने नहीं हो सकता उप्सन C गें protecting प्समिधी यह नहीं हो सकते उप्सन D यह घुटल बात में आई थी उसमें बिनकर समय प्रिट नहीं है तो ऑप्सन हमारों बचा किसमें लखी गई उभारे प्राकर्ट समय लखी गई तो ऑपसन हमारा ओगया ठीके आएए बढ़ते अपने next question की तरह देखते हैं हमारे next question क्या कहता है पढ़िए हिंदी बेणवाला की कौन सी लिपी है जो हमारे हिंदी बेणवाला है हिंदी की ब्याकरण की तो उसकी कौन सी लिपी है option A का गुर्मखी लिपी option B का ब्रह्मी लिपी option C का देवनागरी लिपी, option D का संताली लिपी, तो देखे option E गुर्म की लिपी, इसमें तो हमारे पंजाबी आ जाती है, तो ये तो हो नहीं सकती, option E भी नहीं हो सकता, option B ब्रामी लिपी, ब्रामी लिपी जो है देवनागरी लिपी से पहले आई है, ये क्यों नहीं हो सकती, कैसे नहीं हो सकती, क्योंकि इसके लिए तो हमारे भारत नहीं सम्मेदान में इसे जगह नहीं दिये, option C देवनागरी लिपी, इसकी चर्चा हमारे सम्मेदान में काफी पार करी गई है झाये विशेस दर्जा भी दिया गया है बना कुण कौन से हैं तो हमारी पर देशेस डर्जा पर सभा के घारा ही तो हमारे next question क्या कहता है आएए पढ़ते हैं इसके लिए हिंदी भासा कौन सी परवार की है जो हिंदी भासा जुगा है हमारी कौन सी परवार की है Option ए देवनागरी परवार, Option B खरोष्टी परवार, Option C और उपिय परवार, Option D द्राबड़ परवार, वो कौन सी परवार की है, यह देवनागरी तो लिपी है, तो यह परवार नहीं है, खरोष्टी क्या है, यह भी लिपी है, यह भी परवार नहीं हुआ, है न, वो द्राबड और खरोष्टी मिलती है जलती है एक दूसरे से तो यह भी नहीं हुआ तो फिर परिवार में से हमारे किसका बचा अप्सन सी भरोपी परिवार तो हमारी जो हिंदी भासा कौन से परिवार की है तो यह हमारी है भरोपी यह परिवार की ठीक है चले अपने next question के तरफ चलते हैं देखिए next question हमारा क्या कह रहा है आए पढ़तें इसके लिए भासाओ का सबसे बड़ा परिवार कौन सा है जो भासाओं है हमारी इसका सबसे बड़ा परिवार कौन सा है option A का अंग्रेजी भासा परिवार, option B का पंजाबी भासा परिवार, option C का नेपाली भासा परिवार, option D का भरोपी भासा परिवार तो हमने अगर इसके लिए भासा के संबंदि पढ़ रखा है कहीं पे तो उसके लिए आपको पता चल जाएगा कि हमारा option D रहेगा तो भरोपी भासा परिवार हो जाएगा इसका अंसर आएगा भरोपी भासा परिवार ठीक है जिकते हैं हमारा next question क्या कह रहा है पढ़िए question पूछ रहा है अंग्रेजी, रूसी, प्राचीन, फार्सी यानिके प्राचीन, फार्सी यानिके पुरानी फार्सी हिंदी, पंजावी, जर्मन, नेपाली ये तमाम भासाएं किस परवार के अंत्रगत आती हैं यानिके किस परवार से हैं इनका समंद किस परवार से है option a का अंग्रीजी भास परवार option b पंचावी भास परवार option c नेपाली भास परवार ऐप्सेंड और बार और से देखिए यहां से कोसन जो मैंने बनाया है एक में सारी भास एक परिवार करेंगे इसलिए मैंने एक जगे एक इखटी करके डाल दी है और इससे क्या रहाएगा क या इतनी साफी कौोशन बनेंगे जो भी से जो यह सार ситу जाएंगे अलग-अलग तरह से पूची साथ होग्य के यहां इन सब की एक ही परिवार है ठीक देखते इस ओप्षिन यहिई पंजावी भास paintings बीदे नहीं देखते ओप्सन डेपाली वहास परवार पर भी नहीं तो option रहा हमारा d वाचा तो इस परवार से हमारी यह सारी भासा उपर जो कोशन में दी गई हैं यह हमारी है वरोपी भासा परवार से तो option हो गया हमारा d हो गया कौन सा हो गया d हो गया ठीक है कि बढ़ते हैं अपनी next question की तरह देखते हैं हमारा आगला question क्या कह रहा है फड़िए question पूछ रहा है भासा सब किस धातू से बना जो हमारा भासा सब्सक्राइब हर एक सब्सक्राइब की धातू होती है और वही धातू से रिलेटिब पूँच रहे हैं कि इसका किसे बना है option A का हिंदी के भास दातू से option B संस्क्रित के भास दातू option C पाली के भास दातू option D सौर्च अनी भासा के भास दातू से देना कि यह सारे हमारी क्या है लिपिया है तो इनसे पूछ रहें कि कौन सी लिपी से हमारा जो है भास सब ज्रीके बन के आया है तो अपसन सी आप अगर पढ़ेंगे कहीं तो आपको पता चल ज़ाएं कि किससे बना है option c नहीं sorry option b हमारे संस्क्रिट बहां सा te सुरी मेरे उच्छार में थोड़ी गलती हो रही है जो संस्क्रित वहां सा के वहां सदातु से बना है तो option हमारा हो गया बी जिखते हैं हमारा अगला question क्या पूँच रहा है हमसे पढ़िए भारत में हिंदी दिवस कब मनाया जाता है option A का 15 September 1949, option B 14 September 1949, option C 14 October 1949, option D 26 दिशंबर 1949 देखे इससे दो question बन सकते थे पर मैंने अधिक समय बिर्थ ना करके question क्या पूँच रहा है उसमें मैंने बताया है जिससे आपको इसकी date अगर आ जाई तो date भी पता रहेगा और अगर दिन पूँच लेंगे और मैंन तो पूँच लेंगे यानिके महीना पूँच लेंगे तो आपको भी बता रहेगा इसलिए हम इसको चलिए option क्या है option A 15 सक्तमबर 1949 को यह नहीं है option B 14 सक्तमबर अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब चरू करें में वीडियो को लाइक करें शेयर करें शेयर करें शेयर करें अगर हाँ कहीं गलती हो रही है तो आप मुझे comments में जरूर बताएं देखते हैं हमारा अगला question क्या कर रहा है देखिए क्या पूछ रहा है इसको हम देखते हैं पढ़ते हैं आप भी पढ़िए क्या है question दुनिया की सबसे अधिक आबादी का 18% बोले जाने वाले कौंसी भासा है जो दुनिया में जो भासा बोली जाती है तो कितनी भासा बोली जाती है हमारी ज्यादतर बहस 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 ब भूली जाती है हमारी भारत में तो वो option मारा होगा अगर आपने कहीं पढ़ा होगा तो हिंदी है उनसा है हिंदी है ठीक है आप अधिक से अधिक आध्यान करें बुक्स से जहां से भी हो वहां से अध्यान करें और मेरी वीडियो भी देखें चलते हैं अपने next question की दरफ क्या कह रहा है कोशन नमारा पढ़ते हैं इसके लिए आप भेपढ़िये भारत की राजभासा कौन सी भासा है और हमारे भारत की कौन सी राजभासा है हर एक देश की एक अपनी राजभासा होती है तो इसी तरह से हमारे भारत की भी एक राजभासा है तो हम देखते हैं कौन स ये option A का Sanskrit, option B का Hindi, option C का Pali, option D का English, तो इन मेंसे हमारी कौन सी भासा है, कि जो हमारे भारत की राज महासा है, तो वो option हमारा, ये संस्कृत हमारी क्या है, यह पहले है, आती थी, बैदिक रिगवेद के बाद, रिगवेद में संस्कृती चली थी, फिर बैदिक के आ गई, फिर लोकिक संस्कृत आ गई, उसके बाद हमारे पाली आई, पाली के बाद प्राकृत आई, और प्राकृत के बाद में Source i.ne. इस तरह से आते गए और Hindi वा अर्लाश्ट में आही तो हमारे Question कौन से बना Hindi है Hindi को ही हमारी समयधान में राज बांसा का दर्जा दिया गया है तो हमाई राज मांसा कौन सी हुई Hindi होगी तो Option हो गया गी देखते हैं हमारे next Question क्या कह रहा है आइए पढ़ते हैं इसके लिए क्या पूछ रहा है देखते इसको देवनागरी लिपी के प्रत्थम प्रचारक कौन थे जो हमाई देवनागरी लिपी है इसका सबसे पहले प्रचार प्रचार किस ने किया था देखे बिल्कुल एक दम उनिक कोशन है साइद ही आपने कहीं पढ़े होंगे बहुत प्रत्थो कोशन एक्जाम रूम में कहीं से भी पूछ ली जाते हैं तो इसलिए मैंने कुछ यूनिक कोशन भी इसमें डाले है और जो हमारे लगातार आ भी रहे हैं पर इक चौंबो भी है तो ठीक पढ़ते है अपने कोशन की तरह देखना औरी चुलिपी है हमारी देवन निदे परफिल ड़िफ गोरी दत थे पंडित लिके निल्गे न भूल गहे हैं कोई नहीं तो गोरी दत भी आ सकता है लेह यह पंडित अर्दौरी देख सकतें औरrich रामचंबर सुक्ल जी तो रामचंदर शुखली जी तो यह हमारे बहुत ही बाद के हैं तो उसमें तो नह वाना जान ही हिंदी ये तो उसके पिरशार पिरशारक ते कौन थे सब से पहले किसने किया था इसका पिर पिरशार पिरशारक तो बरसने सार्दा तु सारदा icon मिर्सर जी ऑसन वी जानसोर उसन ऐечно पंडितिर बोरिदर और क्रांट question क्या कह रहा है देखिए देखते हैं option के लिए कौन थे जिसने नियालय में हिंदुस्तानी भासा और देव नागरी लिपी का समर्थन किया था कौन थे जिसने समर्थन किया था नियालय में कि नहीं इसी भासा को रखा जाना चाहिए सबसे पहले किसने समर्थन किया था इसका प्रिचारक तो हमारे पंडित गोरीदती जी थे पर नया आलाय में एक दम सिद्ध करना की नहीं जोड़ दे के कहना कि यह हो नहीं चाहिए तो कौन थे अप्सने का सारदा चरण मिस्र जी उप्सन भी चांसोर जी उप नयाले में क्या था कलकत्त नयाले में थे यह तो यह भी नहीं थे वड़ जो जिनका समर्थन किया था यह निके नयाले में तो वो कौन थे तो यह उप्सन हमारा भी हो रहा है जानसोर हो रहा है जानसोर कौन थे एक अंग्रेजी अधिकारी थे यह हमारे यहां पे अंग्रे जीवी थे चुनों नहीं हमारी भासा के लिए हिंदी के लिए कहा था कि इसके लिए हिंदुस्तानी भासा यानि देव नागरी लिपी इसको मां लिया जाए निकने हमारा आगला कुस्टन क्या कह रहा है पढ़िए कौन थे जिसने नियालय में हिंदुस्तानी भासा और देव नागरी लिपी का समर्तन किया था निकौन थे और गांदी जी तो समय थे पर उन्होंने इसका समर्धन नहीं किया था नियालय में तो बचे हमने OSee B तो हमारे छो को प्सक्राव समर्थण किया देव नागरी लिपी न कि देंधोर न पयक्यायमिं। तो उनी मेंसे हमारी जानसों भी थे इन्होंने हमारी हिंदुस्तानी मास्ता के लिए देवनारी लिपी में समर्थन किया था कि इसकी देवनारी लिपी रखी जाए ये की कोशन क्या कर रहा है पढ़े बिस्म में कितने हजार भासाइं बोली जाती है एनिकि पूरी दुनिया में वर्ल्ड में कितनी भासा है बूली जाती है ज़्यादा से ज़्यादा तर तो हम देखते हैं इसी कोशन में option A का शार हजार option B 3 हजार option C 8 हजार option D 10 हजार कितने हजार भासा है अधिक से अधिक बूली जाती है पूरे बर्ल में तो option डाड़ी जाती है option पे तो option B है 3 हजार भासा है सबसे अधिक बूली जाती है पूरे बिस बूल में यह हम इस तरह से भी कह सकते हैं कि 3 हजार भासा है बूली जाती है पूरे बिस में देखते हैं हमारा next question क्या कह रहा है पढ़ते हैं इसके सम्मिधान में हिंदी भाजा को किस अनच्छेद में रखा गया है एक जो हमारी हिंदी भाजा है हमारे सम्मिधान में इसके लिए किस अनच्छेद में रखा गया है Option A का अनच्छेद 343 से 351 Option B अनच्छेद 333 से 352 Option C अनच्छेद 434 से 451 option D 345-355 पर हमारे खला है इसके लिए कौन सै अंचिद मेदर रखा गया है विसेश दर्जा दिया गया है हिन्बासा के लिए option हमारे रहेगा A 340-355 हमारे अंचिद ऐसा है जिसमें हिंधी बासा की चर्चा की गई है उसके लिए विशेश दर्जा दिया गया है कि हमारी भारत की भासा हिंदी है इसकी लिपी कुंजी है देवनारी है तो इसकी शर्चा किस्मी है अंचेद 343-351 सारे टॉपिक आप पिली यहां पर हिंदी से रिलेटिव मिलेंगे चलते हम अपने next question की तरफ क्या कहरा है question इसको हम देखते हैं पड़ते हैं सम्मिधान की किस सूची में जो सम्मिधान है हमारी किस सूची में वायस भासाओं का परण किया गया है यह चर्चा करी गई है यह इसको विसेश दर्जा दिया गया है तो option एक नौभी अंसूची option b, 8 भी अंसूची option c, 7 भी अंसूची, option d, 10 भी अंसूची, तो किस अंसूची में हमारी जो बास भासाओं हैं उन्के लिए पिसेश दर्जा रखा गया है उनकी वारे में बताया गया है कि कौन कौन से अंसूची हमारे सम्मिधान में रखी गई है भारत में, उनके लिए कि लाया जाएगा प्रियोग में तो आपसं ब्ह कि अशॉची नहीं है राइद lt को सी साथ यह नहीं टी में गिन थो आपे नशुची नहीं दप्सन बी विंशुचा मुझे अंशुची जो हमारी आटवी ब्हल्सुची अंशAJरा समदान में उसमें 22 भी भासाम के रूप में किस भासा के लिए रखा गया है। किसको धर्चा दिया इंपनि और ne müsste मयिस वाहत है। और शुह हुख सब्सक्राइप। तो उसमें चार भासाइं जोड़ी गई थी और तो उसमें यह पूछ रहे हैं कौन से भासा जो थी उन चारो भासाओं में से चौथे जो लाश्ट की भासा थी 22 भी भासा उसे लाश्ट में रखा गया था तो देखिए अप्सन पहले पर क्या जाएगा हमारा सबसे पहले क्कोंसी भासट जोड़ी गई थी बोडो रखी गई थी ठीक है उसके बाद ढोगरी तो अप्सन सी तो हमारा हो नहीं सकता फिर ढोगरी औपून आ भी नहीं हो सकता फिर हमारे मैथाली रखी गई थी मैथली कि और लास्टी से बचा क्या हमारा चब बोडो मेथली पहले नमबर पर बोडो रगती गई किसा दूसरे पर दोग्री और तीसरे पर मेथली स्वड़ी सरी सोर। और झहें प्पर सम्मेधान सहूं है तो बचा क्या हमारा ऑप्सिंट डी तो 22 भासा है हमारी संविधान संसुद में जोड़े गई थी तो वह हमारी संथाली भासा है अगर इस तरह से कोस्टन जिलता है किसको अंगरी क्रत किया गया कौंसी भासा को तब भी हमारा संथाली आप बहाँ पर लगाएंगे चाहिए कोस्टन ऐसे पूछे जाए जो वैसे पूछे जाए आप संथाली ही लगाएंगे कोस्टन हमारे क्या है देखते हैं पढ़िए बोडो डोगरी मैथली और संथाली को आटवी अंसूची में सामिल किया गया कौन से संसोदन के द्वारा जो हमारे संथान है उसमें बोडो डोगरी मैथली और संथाली को कौन से संस संसोधन 2003 में 31 संसोधन 1992 में option C 21 संसोधन 1967 में option D 93 संसोधन 2004 में कब हुआ था तो यह जो हमारी संसोधन 2003 में कौन सा संसोधन हुआ था तो हिंदी की वहांसाओ को जोड़ने के लिए तो भी हमारा को संसोधन कर देंगे चाहे संसोधन संसोधन 2003 का किसी भी करण से पूछ ले आप इसके लिए ध्यान रखेंगे यह कि यह मेरा उच्चारा करते समय थोड़ा गड़बड़ा रहा है आपको इसको ध्यान ना दे को संपे द्यान दे आगे से में ध्यान रखूंगे कि नहीं हुआ ऐसा तो आप को संसन मार क्या कर रह है क्योंकि वोड़ड़ोगरी यह तो बात में जोड़ी गई है पहले कितनी भासा है थी जब सम्यधान संसोधन हुआ था उप्शन E का 16 भास है उप्शन B 14 भास है उप्शन C 12 भासा एं उप्शन D 15 भास है तो संसोधन से पहले है निकर इस सिरू सिरू में जब लागू किय गया था समयधान तब कितनी भासाओं के लिए हमारे समयधान में रखा गया था तो उससमें हमारे लिए देखिए उससमें रखा गया था कितनी भासाओं के लिए 14 भासाओं के लिए रखा गया था उप्सन मार हो जाएगा भी हो जाएगा ठीक है एक दिम यूनिक कोशन है गोसित संस्कृत 2005 में, कर्नड 2008 में, तेलगु 2008 में, मलयालम 2013 में और ओडिया 2014 में, बर्तवान में किस भासों को दर्चा राप्त है, यह यह जो यह भासाई है, इनके लिए कौन सी भासा? समिधान में दर्जा दिया गएा है option A का राज भासा option D का मातर भासा तो देखें ये जो भासाई जो है अपने इस तरकी अपने छेतर की मातर भासाई है और हमारे भारत की हर राज में अलगलग अपनी भासा होती है तो ये पूझ रहें कि इनकी कौन सा दर्जा दिया गया है ये सारी भासाओं के लिए तो हमारा option राजभासा की option B राश्ट भासा की option C सास्त्री भासा की option D मात्र भासा तो हमारा ये चुह है option C हो जाएगा सास्त्री भासा हो जाएगा समस्त भासाओं के लिए तमिल, संस्क्रित, कन्नड, तेलगू, मल्यालाम, ओडिया, यह सब सास्री भासा है, सास्री भासा वो होती ही जिसे ज्यान अर्जित करा जाता है, तो इस तरह से इन के लिए ज्यान अर्जित के लिए निपठन-पठन के लिए, धर्मकान के लिए जो ग्यान दिया जाता है उसके लिए हम सास्री भासा कहते हैं तो थेलबु भी हमारी क्या है एक सास्री भासा है और संस्कृति हमाई तो है कि हमाई भारत की संस्कृत से ही निकली सारी भासा है तो संस्कृत तो रहना ही चाहिए सास्री भासा इन्हीं की बारे में हापी चर्चा क अच्छा साहि कोसन है आपकी साहाधी कहीं मुलें ऴूंकि अफ़ ना अच्छा से कहीं है मैं अद आगे तो इसी आइ अगर आप मेरी वीडियो अच्छा लगती है तो अमकिमें तरह को सब्सक्राइब करें सब से लिए पढ़िए इसके लिए हिंदी भासा की सबसे छोटी काई क्या है जो हमारी भासा हिंदी है हम इसको बोलते हैं हमारी भारत की भासा कौन सी है हिंदी है और इसकी लिप्पी कौन सी है देवनागरी है तो यह कहें इसकी सबसे छोटी काई क्या है तो देखिए ऑप्सन एक है दो दोन, देखिए कोसन अगर कहीं पे दिया रखा है, दोनी और बर्ण, दोन में से कौन है, तो आप सबसे पहले हम धोनी निकालते हैं अपने मुख से, तो अपसन भापे मारा धोनी हो जाएगा, धोनी के बात क्या आता है, बर्ण आता है, तो अगर भापी जहां भी धोनी नी बहांसा की सबसे छोटी एकाई है निकि और उचारण के रूप से मौकित के रूप में धुनी हो जाएगी और लिखित के रूप में क्या हो जाएगी हमारा बरण हो जाएगा तो ओप्सन हमारे A और B दोनों ही है तो हमारा ओप्सन क्या हो जाएगा डी हो जाएगा। आगे करते हैं अपना next question क्या कह रहा है पड़ते हैं से हिंदी बहाँसा के कितने भेध या रूप हैं भेध भी कह सकते हैं रूप भी कह सकते हैं option एका कथित मौकिक बहाँसा option बी लिखित बहाँसा option C सांकितिक बहाँसा तो जो हमारी हिंदी भासा है कितने रूप में बोली जा सकती है लिखी जा सकती है ना तो यह option d ए और b c तीनों ही नहीं ठीक है तो देखिये हमारी भासा जो है इसके तीन भेद है कितने भेद है तीन भेद है और वो कौन-कौन से है Option A का कथित मौकिक भासा भी है ये Option B लिखित भासा भी है हमारी हिंदी और Option C सांकेतिक भासा भी है तो Option हमारा क्या हो जाएगा D हो जाएगा अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे रखते हैं तो आप मेरी चलों को सब्सक्राब जो करें मेरी वीडियो को लाइक करें शेर करें देखते हैं अपना Next Question क्या कह रहा है भारत में सबसदिक बोले जाने वाले भासा कौनसी हमारे भारत में सबसदिक कौनसी भासा बोली जाती है इसको देख लेते हैं बहुत ही अच्छा Question है सब files में आने वाले कोंसन है कितनी भी मैंने इस वीडियो में डाले है कोई ABC ऐसा नहीं है कि जो नहीं आएगा कुछ Heritage लागातार repeat kasht which Ќह आ रहा है कुछ måste ऐसे हैं कि जो unique मैंने रके हैं क्योंकि आभ नया पूराना सभी से पूँछ रहे हैं जरूर नहीं कि आ रहा है वही पूंसते रहेंगे तो हम सब तरफ से इसकी तियारी करते हो चलिए इसलिए मैंने बहुत प्रयाप्त कोशिश किया है कि आप यान दिलाओं बहुत कोशिश किये तो देखिए क्या है मारा बहरत में सबस्थाधिक बोले जाने वाली भासा कौनसी सबस्ञाथिक तो सबस्ञाथिक देखिए अब मारे हिंदी पयारे हैं तो अलग हो गई बोठ्पुरी जो क्या है तो सबसादी किस्म नो बोली जाती है है किसमे हमारे भारत में जाती है कोban कोशन क्या है देखते हैं कि पढ़ें सको इसको किसी छोटे छेतर में प्रीख्टकेश जाने वाली बोलचल की वहसा क्या कहते है निएकी प्रयुक्त होती ए लेखने सिघ्ट कि पहुंष रहें जैसे गाउं की वहां से थोड़ा हम शेहर में की तरफ बढ़ेंगे तो थोड़ी और चेंज होगी तो भासा जो है कुछ छेत्र के तरफ गिंए कुछ किलोमेटर के बात बदलती रहते बिला की सितर पर फिछ इस तरफ फे थोड़ी चेंज हो जाती है तो यह वह कोशन है यहां से कि किसी छोटे चेत् बन्ती तो पहासा थो मारी बहासा किया है तो कि बहुत पहल देखे हैं? कि बोलुकिब के सब्सक्राइए कि ढधारत मासा कॉन सी है हिंदी है तो हिंदी जुए कि इसकी कितनी बोलिया है कितनी बोलियों में इस में बोला जा सकता है बोला जाता है तो हमारे भारत में change ации एका बारा option डी ऑब 20 मों 30 तो कितनी बासा है अधिकतर प्रयोक भारत में और जिनके लिए ब्लाइब समयधन में दर्जा दिया गया है वह हमारे वासा कहते हैं तो इस यह किस इसमी से कब तक हुआ ठीक है ऑप्शन एक ऑप्शन बी ऑप्शन सी ऑप्शन डी तो अप्रण्स वासा सबसे अधिक प्रयोग में कब लाई गई तो पांसो इसा पूर्व के बाद का जो समय रहेगा ना वह हमारी अप्वरंस काल रहेगा तो इस के हजार इस वी से तक से शुरू हुआ था हमारा अप्वरंस काल तो इनके पांसो के बाद में को सोन next देखतें क्या करहा है कोसन और हम में अंग्रेजी वासा के लिए कितने बश्रो तक कामकाजी वासा के रूप में रखा गया तब समय धान में अंग्रेजी वासा के लिए कितने बरसों तक रखा गया था option A का 15 वर्ष, option B का 16 वर्ष, option C 18 वर्ष, option D 22 वर्ष तो देखिए, बाइस तो होने सकते कि, बाइस तो हमारी जो भासाइं है, उनका वरानर है समिधान में तो option हमारा A रहेगा, 15 वर्ष तक, अंग्रेजी भासा के लिए कामकाजी के रूप में रखा गया था जो 15 वर्ष पूरे होने के बाद भी, आज भी हमारी कामकाजी भासा के रूप में समिधान में है, क्यों अंग्रेजी है question देखिए next क्या कह रहा है, समिधान में सहोगी भासा के रूप में किस भासा को रखा गया है, हमारे जो समिधान है बारत का सहोगी भासा के रूप में किस भासा के लिए रखा गया था जब हमारा सम्मिधान बना था सुरू सुरू में option A का चीनी, option B फार्सी, option C अंग्रेजी ये option D Latin तो देखी चीनी भी नहीं रखी गई थी, फार्सी भी नहीं रखी गई थी, लैटिर भी नहीं रखी गई थी, तो हमारा बच्चा क्या, option C ये अंग्रेजी भासा के लिए सम्मिधान में, कामका जी भासा के रूप में रखा गया था हमारे भारत के सम्मिधान में देखी Next Question क्या है देखते हैं इसके लिए फड़िए रष्ट वहसा के बीना रष्ट गूंगा है यह इंये हमारी रष्ट वहसा क्या है धे हमारा रष्ट गूंगा किस ने कहा था बताइएं अपसुन ऐ राजारामरु राय। मत मखानदी जी और D स्वामी बिवेकानणज गुए भीना भूभा है। महात्मा गणधी जी ने कहा था तो हमारा हो गया। क्या अग्दम यूने गोशनता यूनी ह dou stands20!! क्योंगो क्यों च tau पढ़ियस के लिए मेरी आंके उस दिन को देखना चाहती है जब कस्मीर से कन्या कुमारी तक सब भारतिये एक भासा समझने और बोलने लगेंगे ये वक्त तब जो है किस का है किस ने कहा था बताई option A दयानन सरस्वती जी ने option B राजाराम मुल्राई जी ने option C मात्मा गांदी जी ने option D स्वामी बेबे का नंग जी ने ये किसने कहा था बहुती अच्छा है एकदम यूनिक कोस्टन नहीं देखिए बहुत अच्छा है तो ये किसने कहा था ये हमारे दयानन सरस्वती जी ने कहा था तो option हमारा हो गया A उम्मीन करती हूँ आपके लिए मेरे कोस्टन अच्छे लग रहे होंगे मेरे वीडियो अच्छी लग रही होगी तो आप में चलों को सस्क्राइब जरू करें मेरे वीडियो के लाइक कोसर नेक्ष्ट क्या कह रहा है देखते हैं पढ़ते हैं इसके लिए क्या कह रहा है देखिए से भासा का सबसे पुराना रूप कहां मिलता है जो हमारी भासा जो है एक दम ऐसा तो है नहीं कि अभी हमने बोलना शुरुक रहा है भासा किसी ना किसी तरह से हर समय रही होगी इ और अफियर पहिसे हला का बहाई से हमारे प्राणा रूप मिलता है रिख वेंवारी बहांसा को बोला जाता था उसमें कि संस्क्रित निश्ट थी ठीक है उसके बाद में देरे देरे पाली पारा करत फिर इसी तरह से आफ ब्रहंस सरूओ गया हमारा और आम भासा बन गए नेक्स्ट क्या कह रहा है पढ़िए इसको क्या कह रहा है भारत की प्रतम देश भासा कौन सी हमारे भारत की प्रतम देश भासा कौन सी है मुझट अगर धुछ नहीं है कि सबसे पहली खालतो संस्कृत है तो संस्क्रिट से निकल के सबसे पहले आएंगे खेंगे अगर आपको मैरे अच्छे लगते हैं तो यौ यहाट समय चाएगा अपको मेरे क्या है आए परदें उसक्ली भूट्चपरी भासा किस भासा के अंतरगट आती है कि गहारी भासा या पूरौवि भासा या पस्मि भासा या fen शूर्च ने सांगी यांच हमारे क्या रहेगा ये याज ब्हारी भासा में आजाएगी, यह हमेशा पूछे जानने वाले क्वेसन है, हिंदी भासा से रिलेटिव हैं, कुछ उनिक क्वेसन भी डाले हैं, मैंने कुछ हमेशा जो आते हैं दरें तर उनको डाला है, इसलिए आपके लिए मेरी जो वीडियो है, यह आपके लिए एक दम हेल्थ फुल जरूर रहेगी, कोशन देखी क्या कह रहा है हमारा पडियस के लिए, ब्हारी भासा किस भासा से अधिक समंद रखती है, और जो हमारी मैतली है, यह हमारी ब्हारी भासा में आती है, मगही वेसी में आती है, अगर समंद की बात हो रही है, सबसे अधिक किस से रखती है, मेल खाती है, मेल जुलती जुलती है, तो ऑप्सन हमारा रहेगा, ए रहेगा, अगर ऑप्सन आ जाता है कहीं भी एक्जाम में, तो आप छोड़के नहीं आएंगे, उमीद करती हूँ कि आपके लिए यूनिक को कोशन पूछ लिए जाते हैं, तो इसके लिए आप एकदम तयार रहें, पहले से ही अपडेट होके रहें, नेक्स्ट कोशन हमारे क्या कह रहा है, कोशन पढ़ते हैं, मघी भासा कित महसा के अंतरत आती है, जो हमाई मघी भासा है, मैंने अभी पताया था, उसमें मैंने यह समंद किस से रखती है, सी से रखती है, तो और कोशन हो जाएगा, सी हो जाएगा, यह बहारी भासा समंद रखती है, अंतरगत आती है, यह हमारी भासा का ही रूप है, मघी भासा, अगर आपके लिए मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं, हेल्थ फुल लगते हैं, तो आप म मैतली भासा किस भासा के अंत्रगत आती है कि मैतली जो भासा जो है किस भासा की भासा है या उससे उसका विकास हुआ है option A का अब्धी भासा, option B पूर्वी भासा, option C पस्मी भासा, option D बिहारी भासा किसमें आती है हमारी मैतली भासा तो देखिए अब दी तो हो नहीं सकती अब दी पूरभी एक हैं पस्मी ने भड़ी बूह लिया जाती है सौरज़े नई बगईरा तो उप्सन हमारा हो जाएगा लीट य य वहोगी हमारा विहारी भासा के अंतरगत आती है मैतली भासा और मै प्रिसिद्द कभी कौन थे, अभी मैंने next question में प्रताय था क्यों थे मैथलिभासा के प्रिसिद्द कभी हुए, option A का हुए, option B, option C, option D, कॉछ बावारत की सवी लिपी से निकली हैं याने कहा चैनल लिपी से निकली हैं इनने का Pikaas हुआ है पहारत की हमारी जो जितनीumps्स यह हैं कि जो यह उत्वी जितनी적인ाइं है तक ऐसले से निकली भारत की जितनी में लिपिया है तो यह हमारी सी से मिल्कुल गया Star करिए आप भी गैस करें तो यह निकली हमारी ब्रहमी लिपी से तो अपसन हमारा कुन से हो जाएगा भी हो जाएगा ठीक बहुत ही अच्छा कोस्तन है आता है पूछा जाता है और आने वाले समय भी आता ही रहेगा अगर आपको मेरी यह वीडियो अच्छी लगती है तो आप में चनल सस्क्राब जरूर करें उम्मीद करते हैं आपके लिए मेरी वीडियो हैल्थ फूल यूजफूल जरूर रहेंगी ठीक हमारा नेक्स्ट कोसन क्या कह रहा है पढ़तें इसके लिए क्या है ब्रहमी लिपी का प्रियोग सबसे पहले किसने प्रियोग किया था जो हमार सब एक्जाम में पूछे जाने वाले कोसन है अधिकतर आते रहे हैं और आते ही रहेंगे आपके लिए मेरे वीडियो बहुत ही यूजफूल हैल्फूल साबित होगी इसके लिए आप अच्छे से सुने पढ़ें आप एक काम ना करें कि वीडियो को दोड़ाए नहीं आ पह है पढ़ते हैं इसके लिए कौन सी साखा से देव नागरी लिपी का विकास हुआ है और पूर्वी साखा और पश्मी साखा और दोनों ही या और दोनों ही नहीं कौन सी साखा से हमाई देव नागरी लिपी का विकास हुआ है तो देखिए पूर्वी साखा से भी हुआ है प देखते हैं इसके लिए कौन सी लिपी से देवनागरी लिपी का विकास हुआ है यहने कि कोस्टन अभी एक और भी मैंने पढ़ाय था कि कौन सी भासा से देवनागरी लिपी का विकास हुआ है सबसे पहले तो हमारी नाघ। पूरवी नागरी लिपी तो और ऑप्सुन हो गया सी आप कन्फूज ना हो अब ही साखा पूचा गया तो आप पूरी बता सकते अगर लेपी पूचे तो आप आप नागरी लिपी पर ही ठीक करेंगे कि नेक्ट कोस्न क्या है मारा गुच्राति लिपी का विकास किस साखा से हुआ आप लिपी में और साखा में गन्फूज ना हूँ अगर यहां पर लिपी पुछ रहा है कि कौन सी लिपी से गुच्राति साखा यह नहीं के विकास हुआ है तो ऑप्सन पूरवी साखा ऑप्सन लिपी ही नहीं तो देख्या आप्साल नेक् 5 संखा से हुआ मारी किस सट ऊछ land पुच जा रहा है कि लिपी पूछे जा रहा है देखिए नेक्ट कोशन के हमारा महाजनी लिपी का विकास किस साखा से हुआ एक दब आपके लिए उनिक कोशन लग रहा हुआ और आजकल कहीं से भी कुछी पूछ लिए देखिए हर भासा की अपनी एक लिपी होती है हर एक साखा की अपनी एक लिपी होती ही तो इसमें लिपी पूछ रहा है तो उप्सन एक पूर भी उप्सन भी पर्षमी साखा उप्सन सी ए और भी दोनों उप्सन डी ए और भी दोनों ही नहीं लिखना भूल है कोई नहीं तो देखिए इसका जो लिपी है महाजञी लिपी, इसका किस साखा से विकास भुआ है? तो इसका हुआ है पश्मी साखा से, तो Option वारत की हो जाएगा? hao Next Question के हमारे पढ़ते हैं, कैथती लिपी का विकास किस साखा से हुआ है? option A का पूर भी साखा, option B का पच्छमी साखा, option C, A और B दोनों, option D, A और B दोनों ही नहीं आएगा दी वाले में, तो आप बताईए, तो पिरते एक भासा की अपनी एक लिपी होती है, तो वो यहां पर पूछा जा रहा है, तो कैती लिपी का विकास किस साखा से हुआ है, हमारी पच्छमी साखा से हुआ है, तो इसका option क्या हो जाएगा, ठीक है, यह पढ़ते हैं, अपने हम next question क्या कह रहा है, बांगला लिपी का विकास किस साखा से हुआ है, आप सारी साखा है क्लिर करा देते हैं, option A का पूर्वी साखा, option B का पच्छमी साखा, option C, A और B दोनों या कोई नहीं, option D, तो देखिए, बांगला लिपी का विकास किस साखा से हुआ है, तो आप बहाँ प एक question क्या है पढ़ते हम ओडिया लिपी ओडिया लिपी का विकास किस साखा से हुआ है option A पूर्वी साखा, option B प्रस्थमी साखा, option C अभी दोनों, option D अभी दोनों ही नहीं तो option C या B या D कौन सा रहेगा तो option A रहेगा पूर्वी साखा से विकास हुआ है किसका ओडिया लिपी का और इसी से हमारी अस्मी साखा का हुआ है इसी से हमारी बंगला वासा का बंगला साखा यह जो बंगले वासा है उसके उसके उस लिपी का भी इसी से विकास हुआ है कोशन भी कहीं से कुछी पूछा जाएगा भासा सम्मंदित कोशन ही है और मैंने भासा से अधिक साधिक रिसर्च करके दर अधर से सारी जगह से बुक्स से गूगल से सबसे तब मैंने कोशन बनाए है और उम्मीद करती आपके लिए बहुत ही हैल्थ पश्चि 5 ओप्सनी कोशच हों जाने जाता है देब नागरी को और हिंदी की लिपी तो आप किसको लगाएंगे इस्टो को लोक नागरी अधिन दोनो ही है तो आप्सन में हो जाएगा डीए ओभी दोनों कि आये पढ़ते हैं अपना लाश्ट को सन लाश्ट को सन क्या है आप समझें इसके लिए धैरे पुरुबग एकदम यहां आप कन्फीज ना हो किए कि साखा पूछ रहे कि लिपी पूछ रहे कि भासा पूछ रहे हैं जो मैं कहरी उसके लिए बहुत ध्यान पुरोष्ट होने दम को सन यहीं पर गदहीं पर झौन पेखा और आप समं जाेंगा अससानी से चलिए हम पढ़ते को कि असमी बीक भिकास कि साका से हुआ है वि पूछ रहे हैं शाखा से पूछ रहें उ पूछ रहें हैं दो है पूर्भी और पश्च्मी टीक हैं और साख साख्मि तो पूर्वी कोm साख्मि पूर्वी का स्बुल पूर्व साख्मि और पूर्व फ हैसी शाख्मि उसे और भी दोनों ही नहीं ठीक है यहां भी हम नहीं लगाना भूलें आप कन्फिज ना हो यह क्या है नहीं ठीक है तो किस से हुआ इसके लिए बहुत ही बता सकता है जिसने इसको बहुत ही पढ़ा होगा और देखी मैंने बहुत ही मेहनत किये इस कोशन पर और सारी कोशन पर तो योगा किया हुआ विकास हुआ था वो कौन कौन से तीन लिपिया थी वो तीन लिपिया थी बांगला लिपी असमी लिपी और उड़िया शरब पूर्वी साका से इन तीन लिपियों का बिकास हुआ था और जबकि पश्मी साका से बिकास हुआ था कितनी लिपी होगा देगुनागरी लिपी राजिस्थानी लिपी गुजराती लिपी महाजनी लिपी और कैती लिपी ठीके कितने हो गई यह पांच हो गई किस से निकली थ पश्मी साखा से और पूरवी साखा से सिरफ तीन लिपियां निकली यह निके तीन लिपियों के पगास हुआ तो उन में से कौन सी एक साखा है एक उन में से एक साखा है कौन सी है असमी लिपी है कौन सी है असमी लिपी तो फिर यह किस से होगे को से नभी अप सॉल्ब होगे होगा आपका मिलकुल तो आंसर क्या आएगा निकल के यह आएगा पूरी भी साका से ठीक है हो गया एकदम क्लियर हुआ अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं मेरा पढ कोई गलती हो गई है और भी अगर कोई आपके लिए गलती ने जरा रही है मिश्टेक ने जरा रही है तो आप उसके लिए मुझे मेरे कमेंट्स वोक्स में बताएं उस चीच का मैं आगे से सुधार करूंगी और आप से एक मेरी और है कि आप मेरे कोस्णों को अंतताह झाल बाद कोई परूंगी और दीना चॉर्णेश से अनल आप से एक मेरे कोई उसके लिए और है आप लिएमगी जरा रहा रही है और रही है और रही है मिलेंवा झाले कोई है जरा और आए उसके लिए आट है